नमस्कार, मैं sunil verma आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर। आप सभी को गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत है आज की current affairs की हमारी क्लास में, जहां पर प्रत्येक दिन की तरह आज भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके सामने प्रस्तुत किए जाएंगे। उद्देश्य है कि current affairs के वो टॉपिक जो चर्चा में बने हुए हैं, जो आपके परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, जिनसे प्रश्न बनने की संभावना बनी रहती है, ऐसे टॉपिक को आपको आपके सामने इजी वे में, बहुत ही आसान शब्दों में आपके सामने प्रस्तुत किया जाए। तो यही प्रयास प्रत्येक दिन की तरह आज भी जारी रहेगा। हम लोग जुड़े हुए हैं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर, जहां पर आप भी Subscription लेकर अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। आप देख सकते हैं IAS के लिए आज का महत्वपूर्ण current affairs, और इसमें आज हम तीन टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। पहला जो टॉपिक है वो उसमें हम बात करेंगे COP 27 के विषय में। आपको पता है कि मिस्र में COP 27 स्टार्ट हो चुका है, कल से ही स्टार्ट हुआ है, तो इसके विषय में हम बात करेंगे। उसके बाद हमारा जो दूसरा टॉपिक है उसमें हम बात करेंगे एनिमल राइट्स के विषय में और समझेंगे ये टॉपिक क्यों चर्चा में बना हुआ है। जो तीसरा टॉपिक है इसमें हम बात करेंगे आपदा जोखिम को कम करने के वैश्विक प्रयास के विषय में और देखेंगे कि आखिर डिजास्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो टॉपिक है ये क्यों चर्चा में बना हुआ है। तो अगर हम देखें पहला टॉपिक तो ये किससे जुड़ता है, हमारे एनवायरनमेंट इकोलॉजी का पार्ट है और साथ ही साथ एक इसका कई डायनेमिक वे भी है, उसको हम समझेंगे। यहाँ पर जो दूसरा टॉपिक है ये हमारी सोसाइटी से जुड़ा हुआ है, एनिमल राइट्स से जुड़ा हुआ है, और जो तीसरा टॉपिक है वो डिजास्टर मैनेजमेंट से जुड़ा हुआ है। तो तीनों ही टॉपिक को बहुत आसान भाषा में आप तक पहुंचाने का मैं प्रयास करूंगा। ये मेरे विषय में संक्षिप्त परिचय है, आप इसको देख सकते हैं जिससे आपको पता चल जाए कि सामने वाला व्यक्ति कौन है। ठीक, यह मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए। इस टेलीग्राम चैनल को अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, जिससे क्या होगा, क्लास की सूचनाएं, पीडीएफ नोट्स आप तक पहुंचती रहेंगे। अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ज्वाइन नहीं किया है तो आपके लिए सुनहरा अवसर है, आप अनअकैडमी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आप अपनी तैयारी को कंप्लीट कर सकें, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें, अपने टारगेट को प्राप्त कर सकें। यह मेरा एजुकेटर और रेफरल कोड है SUNILV। जब आप इस एजुकेटर और रेफरल कोड का प्रयोग करेंगे तो इससे क्या होगा, आपको 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा, अर्थात जो भी ऑफर चल रहा होता है वो सब ऑफर मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात है, आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस मिल जाएगा। तो अगर आपने ये नहीं देखा है कि मेरा पर्सनल गाइडेंस किस स्तर का होता है तो टेलीग्राम में जाकर एक बार विजिट कर सकते हैं। ठीक है, और यही मेरा एजुकेटर और रेफरल कोड है, इसी से आपको मेरा पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगा, कोई चार्ज नहीं है। बस Subscription लेते समय आप कॉल पर उनको ज़रूर बता दीजिए कि हमें इस एजुकेटर और रेफरल कोड का प्रयोग करना है, ठीक है। जो अनअकैडमी का कोर्स और Subscription है वो जीरो परसेंट ई एम आई अर्थात मंथली बेसिस के पेमेंट ऑप्शन पर भी उपलब्ध है, ठीक है। हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पर, और जो हमारा पहला टॉपिक है इसमें हम बात करने जा रहे हैं सी ओ पी 27 के विषय में। मैं टॉपिक स्टार्ट करूं उससे पहले एक बार प्लीज़ बता दीजिए। जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, एक बार आ, मुझे बता दीजिए आ, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? प्लीज़ एक बार बता दीजिए। ओके ठीक है, चलिए तो वीडियो को थोड़ा सा अपने दोस्तों के साथ लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, जिससे उनको क्लास की सूचना पहुंच जाए। सी ओ पी 27 अर्थात कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज किस चीज़ का? देखिए क्या होता है, जब हम कोई एक समझौता करते हैं तो समझौते लिखित भी हो जाते हैं, और जब लिखित समझौते होंगे तो जितने लोग क्या करेंगे उस पर हस्ताक्षर करेंगे वो उसके पक्षकार होते हैं। पक्षकार का मतलब होता है कि हाँ, वह उसके समर्थक होते हैं और वह अपना समर्थन उस समझौते के प्रति दिखाते हैं। तो इसी तरह से एक समझौता हम लोगों ने किया है U N F C C C अर्थात United Nation Framework Convention on Climate Change. तो आपने सुना होगा कि वर्ष उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में एक समझौता हुआ था, जिसको हम पृथ्वी सम्मेलन भी बोलते हैं, रियो सम्मेलन भी बोलते हैं। और वहाँ पर सभी देश जब एकत्रित हुए तो उन्होंने ये निर्णय लिया कि हम क्या करेंगे, ग्लोबल वार्मिंग जो हमारे समय की एक बढ़ती हुई चुनौती है उसका समाधान करेंगे। तो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए U N F C C C अर्थात जो है कि United Nation Framework Convention on Climate Change नाम का ये समझौता किया गया। और जब ये समझौता किया गया तो इस समझौते के माध्यम से ये सुनिश्चित करने का प्रयास किया गया कि आने वाले समय में विश्व के सभी देश एक साथ सहयोग करके कार्बन उत्सर्जन को कम करने का प्रयास करेंगे। अर्थात जो कार्बन उत्सर्जन ज़्यादा हो रहा है, जो ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन ज़्यादा हो रहा है, हम उसको क्या करेंगे, कम करेंगे। लेकिन उसको कम करने के लिए क्या करना होगा, विश्व के सभी देशों का सहयोग इसमें चाहिए था, इसीलिए कन्वेंशन किया गया। तो यह जो U N F C C C है, अर्थात एक कन्वेंशन है, इसके पक्षकारों का क्या होने जा रही है, वार्षिक बैठक होने जा रही है। किस नंबर की, 27वें नंबर की। कहाँ पर होने जा रही है, मिस्र में। तो सीओपी अर्थात कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का आयोजन इजिप्ट मिस्र में हो रहा है और यह 27वें नंबर का है। तो प्रश्न आएगा कि ठीक है सर, इस तरह की तो बैठकें पहले भी होती रही हैं, आखिर इसमें क्या खास है? खास बहुत है। दरअसल खास इस वजह से है कि अभी तक जो हम बैठकें कर रहे थे वहाँ पर हम आंकड़े देते थे कि आने वाले समय में क्लाइमेट चेंज हमको क्षति पहुंचाएगा, इस प्रकार की क्षति होगी, इस तरह के इम्पैक्ट देखने को मिलेंगे। लेकिन यह जो बैठक अब जब हो रही है तो अब डेटा की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अब हमें इम्पैक्ट दिखने लगा है। ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज का अब इम्पैक्ट दिखने लगा है। और वह इम्पैक्ट कैसे दिख रहा है? आपने कुछ समय पहले देखा पाकिस्तान में बाढ़ आई, अभी आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो आपको पता चला कि नाइजीरिया में बाढ़ आई। इसी तरह से आपने हॉर्न ऑफ अफ्रीका अगर सुना होगा तो आपको पता चला होगा कि वहाँ पर सूखा पड़ा हुआ है। आपने चीन में बाढ़ देखा, यूरोप में अभी आपने क्या देखा, हीट वेव देखा और वहाँ के जंगलों को जलते हुए देखा। हम यूरोप, जिस यूरोप को जानते हैं वह ठंडा क्षेत्र है, लेकिन उसका टेम्परेचर हम लोगों ने क्या किया, बढ़ते हुए देखा। वहाँ पर 40 से 42 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया। ठीक इसी तरह से विश्व के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार की आपदाएं क्या हो रही हैं, उत्पन्न हो रही हैं। और ये सब किसके कारण हो रही हैं, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के कारण। इसी के कारण अब ये जब बैठक हो रही है तो यहाँ पर डेटा की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जनधन की जो हानि है उसी को देखकर आप समझ सकते हैं कि हम किस ओर बढ़ चुके हैं। अर्थात हम लोग क्लाइमेट चेंज की ऐसी दहलीज पर खड़े हैं कि जिससे आगे अगर हम बढ़े, अगर हमने अपने आप को नहीं रोका तो जलना क्या है वह संभव है। जलना संभव है कि मतलब कि जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, अगर हमने इस ग्लोबल वार्मिंग का समाधान नहीं किया तो हमारे लिए क्या होगा, कई तरह की चुनौतियां उत्पन्न होने जा रही हैं। तो उन्हीं चुनौतियों से निपटने के लिए COP 27 जो है वह अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब COP 27 देखेंगे तो इसके प्रतीक के रूप में यह इमेज बनाया गया। यह जो इमेज है अपने आप में काफ़ी कई तरह के मायने रखता है, कई तरह के अर्थ रखता है।
किस प्रकार के अर्थ रखता है इसको थोड़ा सा देखिए। आप देख रहे हैं तो यहाँ पर क्या दिखाया गया है कि सूर्य है, ठीक है। इसको अगर आप करें तो ऐसे आप क्या कर सकते हैं, सूर्य दिखा सकते हैं। तो देखिए हमारी पृथ्वी कैसे गर्म और कैसे ठंडा होती है। मान लेते हैं यह हमारा सूर्य है और यह जो सूर्य है ये हमारी पृथ्वी, यहाँ से सूर्य की किरणें आती हैं और यह वायुमंडल से होते हुए पृथ्वी के सतह तक जाती हैं। और जो बीच में वायुमंडल है इसमें क्या है, कई तरह की गैसें हैं और इन्हीं गैसों में क्या है, कुछ ग्रीन हाउस गैसें, इन्हीं गैसों में कुछ ग्रीन हाउस गैसें हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड आपने सुना होगा, जैसे आपने मीथेन सुना होगा, है ना, आपने जलवाष्प के रूप में सुना होगा। तो ये जो ग्रीन हाउस गैसें हैं ये क्या करती हैं, पृथ्वी जब गर्म हो जाती है और अपनी ऊष्मा अंतरिक्ष में भेजती है तो इस ऊष्मा को यह अवशोषित कर लेती है। अब देखिए क्या होगा कि पृथ्वी के द्वारा अंतरिक्ष में भेजी जा रही ऊष्मा का अवशोषण कितना होगा ये इस पर निर्भर करेगा कि आखिर वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा कितनी है। अगर ग्रीन हाउस गैसेस की क्या होगी, मात्रा ज़्यादा होगी, अगर ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा ज़्यादा होगी तो यह गैसें क्या करेंगे, अधिक तापमान का अवशोषण करेंगे और अधिक तापमान का अवशोषण करने की वजह से हमारा जो वायुमंडल है वह क्या हो जाएगा, अधिक गर्म हो जाएगा और इसके वजह से क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग उत्पन्न होगा। अगर यह गैसें कम होंगी तो क्या होगा, सभी चीज कुछ संतुलित रहेगा। दरअसल प्रकृति ने हमारे हमारे पर्यावरण में ग्रीन हाउस गैसों को पहले से ही बना कर रखा है, लेकिन अगर हम ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा बढ़ाते रहे तो हमारी पृथ्वी गर्म, बहुत गर्म और बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगी। इतनी गर्म हो जाएगी कि जो अभी तक का बना हुआ क्लाइमेटिक कंडीशन है ये क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा और इसका निगेटिव इम्पैक्ट अब हमें दिखने भी लगा है। तो इसी को रोकने के लिए अब देखिए क्या है कि अभी भी सूर्य से वही किरणें आ रही हैं, लेकिन हमने क्या किया है वायुमंडल में चाहे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हो, चाहे नाइट्रोजन ऑक्साइड की मात्रा हो, चाहे मीथेन की मात्रा हो, हमने बहुत सी तरह की ग्रीन हाउस गैसेस का मात्रा जो है कि वायुमंडल में बढ़ा दिया है। और इसके वजह से क्या होगा, अब जो हीट है उसका अवशोषण, उसका एब्जॉर्प्शन, उष्मा का अवशोषण ज़्यादा हो रहा है, पृथ्वी हमारी गर्म होती चली जा रही है। पृथ्वी, इस गर्म होते पृथ्वी के समाधान के लिए यहाँ पर क्या है, आपको दिखाया गया है कुछ हाथ, और ये जो हाथ आप देखेंगे तो कुछ हाथ बड़े हैं, कुछ छोटे हैं। यहाँ पर एक प्रतीक के रूप में आप देख सकते हैं विकसित और विकासशील देशों को दिखाया गया कि जो ग्लोबल वार्मिंग है, जो सूर्य की किरणों का अवशोषण ज़्यादा हो रहा है, जिसके लिए responsible factor green house gases हैं, इन ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा को कम करना होगा। ये कैसे करना होगा, इसके लिए चाहिए एक वैश्विक सहयोग। तो जब हम वैश्विक सहयोग स्थापित करेंगे तो इसी वैश्विक सहयोग से हम क्या कर सकते हैं, ये बढ़ती हुई ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा को कंट्रोल करेंगे। और जब ग्रीन हाउस गैस गैसेस की मात्रा कंट्रोल हो जाएगी तो हम क्या करेंगे, अपनी जो प्रकृति है, हम अपने पर्यावरण का संरक्षण ज़्यादा कर पाएंगे। और इसी उद्देश्य के तहत क्या हो रहा है, सीओपी 27 का आयोजन किया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि पहली बार ये सीओपी हो रहा है, सीओपी 27 है, अर्थात सीओपी 26 का आयोजन इससे पहले हुआ था, पिछले वर्ष ही हुआ था, और इससे पहले अन्य सीओपी भी हो चुके हैं। लेकिन सभी जो सीओपी होते हैं वो एक उतना ही एक समान महत्व नहीं रखते। जैसे वर्ष 2015 का जो पेरिस एग्रीमेंट था, जो सीओपी 21 था, वो काफ़ी ज़्यादा जो है कि महत्वपूर्ण एग्रीमेंट माना जाता है। और उसमें कई देशों ने कहा था, घोषणा किया था कि हम क्या करेंगे, अपना ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन की मात्रा को कम करेंगे। लेकिन अभी ऐसा होता हुआ दिख नहीं रहा। या दूसरे शब्दों में कहें कि 2015 में जो हमने घोषणाएं की थी उनकी अवधि 2020 तक थी। 2021 में हमें नई घोषणाएं करनी थी और नए लक्ष्य के लिए हमें प्रयास करना था, लेकिन 2021 में ऐसी कोई सहमति बन नहीं पाई। और 2022 में इसी सहमति को बनाने का प्रयास किया जा रहा है। अब देखना यह होगा कि आखिर ये सहमति बन पाती है कि नहीं बन पाती। तो जैसा कि हमने कहा, सीओपी 27 का आयोजन कल से प्रारंभ हो गया। तो कल अगर आप कल की जो बैठक है उसके मिनट्स देखें, उसके पॉइंट्स देखें, तो कल एक गतिरोध देखने को मिला। गतिरोध विकसित और विकासशील देशों में देखने को मिला और यह गतिरोध हर साल उत्पन्न होता है। कल कुछ देशों ने क्या किया, अपने यहाँ पर आई आपदा की क्षतिपूर्ति की रकम विकसित देशों से मांग ली, जैसे पाकिस्तान, नाइजीरिया, ठीक इसी तरह से कैरेबियन आइलैंड के कुछ देश। इन्होंने कहा कि देखो भैया, अब हमारे यहाँ पर जो आपदाएं हैं वो ज़्यादा आ रही हैं और इन आपदाओं के पीछे का कारण क्या है, ग्लोबल वार्मिंग। और इस ग्लोबल वार्मिंग के लिए हम तो बिल्कुल भी रिस्पॉन्सिबल नहीं है। ये आज जो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की कंडीशन क्रिएट हुई है, यह किसके कारण हुई है, विकसित देशों के द्वारा। तो विकसित देशों के द्वारा छोड़ा गया उत्सर्जन अब विकासशील देशों में आपदा का कारण बन रहा है। तो इस आपदा के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन हुए, वह हुए विकसित देश। तो विकसित देश क्या करें, कंपनसेट करें। वहीं जो विकसित देश हैं उनका अपना पहले से ही एक अलग राग रहा है और उसी को लेकर कल क्या हुई, बैठक हुई। तो यहाँ पर बात ये की गई कि यहाँ पर विकसित देशों को क्या करना चाहिए, अपनी तरफ से जो कंट्रीब्यूशन है विकासशील देशों के लिए वो बढ़ाना चाहिए। लेकिन विकसित देश इतने आसान तरीके से पैसा देने वाले नहीं है, क्योंकि वर्ष 2009 में ही विकसित देशों ने कहा था कि हम विकासशील देशों को कुछ फंड देंगे। हर साल लगभग 100 अरब डॉलर देने की बात की गई थी, लेकिन अभी तक विकसित देशों ने इसे देना चालू नहीं किया है।
हर साल बैठकें होती हैं और विकसित देश विकासशील देशों पर दबाव डालते हैं कि विकासशील देशों के द्वारा उत्सर्जन ज़्यादा किया जा रहा है। वहीं जो विकासशील देश हैं उनका तर्क भी बिल्कुल ठीक है कि आखिर विकसित देशों ने जो विकास की अवस्था प्राप्त की है उसी की वजह से यह जो है कि ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की कंडीशन उत्पन्न हुई। तो यहाँ पर जो है कि विकसित देशों की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वह क्या करें, उनके द्वारा किए गए कार्यों के लिए अब विकासशील देशों का वह सहयोग करें, जिससे विकासशील देश अपना विकास भी कर सकें और उनके द्वारा होने वाला जो उत्सर्जन है वह क्या है, कम बना रहे। तो यहाँ पर विकासशील और विकसित देशों का टकराव पहले से बना हुआ है और यह बात जो है कि कल की बैठक में हुई। दूसरी चीज, यहाँ पर यह घोषणा करवाने का प्रयास किया जा रहा है विकासशील और विकसित दोनों ही खेमे के द्वारा कि हर समूह क्या करे, कुछ ऐसी ठोस घोषणाएं करे जिसके माध्यम से हम क्लाई जो ग्लोबल वार्मिंग है उसको 1.5 डिग्री सेल्सियस तक कंट्रोल कर सकें। लेकिन इस पर भी सहमति नहीं बन पाएगी। कारण यह है कि हमने जो अभी तक की प्रक्रिया अपनाई है, जिस तरह से हम ग्लोबल वार्मिंग का समाधान करने का अभी तक प्रयास कर रहे हैं, उससे बहुत कुछ हासिल अभी हम कर नहीं पाए हैं। अभी कुछ दिन पहले यूनेप की एक रिपोर्ट आई थी, इमिशन गैप रिपोर्ट। तो द इमिशन गैप रिपोर्ट के अगर आंकड़ों को देखें तो हमें पता चलता है कि अभी तक अपनाए गए जो हमारे प्रयास हैं सफल नहीं हुए हैं, टेम्परेचर तेजी से बढ़ रहा है और आने वाले समय में टेम्परेचर 2.7 से लेकर 2.8 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा, जबकि हम चाहते थे कि 1.5 तक 1.5 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर को कंट्रोल किया जाए, तो यह होता हुआ संभव नहीं दिख रहा। चले आइए हम देखते हैं कि आखिर आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है। थीम तो आप समझ ही गए होंगे ना। तो हाल ही में दुनिया के कई देशों के प्रतिनिधि कहाँ हो, मिस्र में, मिस्र के शर्म अल शेख में जो है कि मिल रहे हैं और यहाँ पर एक नए वैश्विक जलवायु समझौते पर पहुंचने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। और यह जो समझौता है क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे पहला जो समझौता वर्ष 2021 का जो बैठक थी जो कि ग्लासगो में हुई थी, स्कॉटलैंड के ग्लासगो में हुई थी, वहां पर हम लोगों ने एक चीज पर सहमति बना ली थी और वह था वह था आपका जीवाश्म ईंधन के उपयोग को कम करना। जीवाश्म ईंधन के उपयोग को कम करने का मतलब है कि सभी देशों ने, चाहे विकासशील देशों या विकसित देशों, उन्होंने 2021 में यह घोषणा की कि आने वाले समय में वह जो भी ईंधन प्रयोग करेंगे उसमें रिन्यूअल या फिर ऐसे ऊर्जा के स्रोतों का प्रयोग किया जाएगा जिसमें जीवाश्म ईंधन ना हो, या दूसरे शब्दों में रिन्यूएबल एनर्जी का ज़्यादा प्रयोग करने की बात कही गई थी, लेकिन वहां पर बात कही गई उसका इम्प्लीमेंटेशन होता हुआ नहीं दिख रहा। पिछले साल यूरोप की कंडीशन कुछ और थी, आज कुछ और हो चुकी है। रूस और यूक्रेन के विवाद के कारण रूस ने क्या किया, यूरोप को जो गैस की सप्लाई भेजी जा रही थी उसको रोक दिया। तो जर्मनी जैसे देश जो कि पहले क्या क्या कह रहे थे कि हम रिन्यूएबल एनर्जी की ओर बढ़ेंगे, अब उन्होंने अपने कोल पावर प्लांट या थर्मल पावर प्लांट को दोबारा चालू करने की बात की गई है, जिससे क्या होगा, कार्बन या कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन ज़्यादा होगा। तो जिस जहां पर हमें क्या करना था, आगे बढ़ना था, अब परिस्थितियां क्या हो गई हैं, बदल गई हैं यूरोप की। सिर्फ यूरोप की नहीं बदली, पूरे विश्व की बदली हैं। जब कोविड आया तो कोविड की में सभी अर्थव्यवस्थाएं ठप पड़ गई। अब जब कोविड का रिलैक्सेशन मिल रहा है, हर देश अधिक से अधिक उत्पादन करने का प्रयास कर रहा है और अधिक से अधिक उत्पादन के इस प्रयास में हर देश के द्वारा उत्सर्जन ज़्यादा किया जा रहा है। अर्थात जो हम लोग ग्लासगो में बैठकर जिस चीज़ पर हम सहमत हुए थे वह पूरा होता हुआ नहीं दिख रहा। दूसरा, यहाँ पर जब हम ग्लासगो में बैठे थे तो हम लोगों ने कार्बन बाजार पर भी सहमति बनाने का प्रयास किया था। इसका क्या मतलब है, इसको ये समझ लीजिए, ए बी सी डी। अब ये चार देश हैं, चार देश कितना उत्सर्जन करें इसके लिए क्या होगा, ये देख लिया जाए कि किस देश की कितनी जनसंख्या है और किसके द्वारा कितना उत्सर्जन किया जा सकता है। अब मान लेते हैं ए बी सी डी को, इनको कहा गया कि आप 10 टन कार्बन का उत्सर्जन कर सकते हो, इनको कहा गया आप 15 टन, इनको कहा गया आप 20 टन और इनको कहा गया आप 30 टन कार्बन का उत्सर्जन कर सकते हो। अगर कोई ज़्यादा करता है तो उसको क्या करना होगा, कंपनसेट करना होगा। अब देखिए, मान लेते हैं यहाँ पर हमारा जो देश है यह है डी, ठीक है, ये हमारा देश है भारत। अब ऐसे में क्या हो, भारत को 30 टन कार्बन उत्सर्जन करने की अनुमति मिली है, लेकिन भारत ने यहाँ पर दिमाग लगाया और उसने कहा कि नहीं, हम क्या करेंगे, सोलर पावर प्लांट का प्रयोग ज़्यादा करेंगे, जीवाश्म ईंधनों का दहन कम करेंगे। और भारत ने क्या किया, अपना जितना उत्पादन करना था वह 20 टन कार्बन उत्सर्जन के माध्यम से ही अपना उत्पादन कर लिया। अब भारत के पास 10 टन कार्बन का क्रेडिट बचा हुआ है, अर्थात भारत चाहे तो 10 टन और क्या कर सकता है, कार्बन का उत्सर्जन कर सकता है। लेकिन भारत क्या करेगा, अब ये जो इसके पास बचा हुआ 10 टन है, ये कहेगा कि भैया सी, भैया बी और भैया ए, इनमें से या कोई भी देश, किसी देश से भी वो कह देगा कि जिसको भी 10 टन कार्बन का क्रेडिट चाहिए हो वो हमको आए, हमको पैसा दे, हम उनको 10 टन कार्बन उत्सर्जन करने की अनुमति दे देंगे। एक, अब इससे होगा क्या, अब भारत के पास कई देश आएंगे और सभी जो देश ज़्यादा पैसा भारत को देगा, भारत क्या करेगा, उसको 10 टन कार्बन उत्सर्जन करने का अधिकार दे देगा। इससे हुआ क्या, इससे यह हुआ कि भारत ने क्या किया, उत्सर्जन कम किया तो उसको 10 टन का पैसा मिल गया।
दूसरा, जिन देशों की अधिक आवश्यकता है अब उनको अधिक उत्सर्जन करने के लिए कहीं ना कहीं से कार्बन खरीदना होगा। तो इस पर भी क्या हुई थी, हमारा जो लास्ट ग्लासगो समिट है उसमें सहमति बनी थी। इसको और ज़्यादा विकसित रूप देने का प्रयास इस सम्मेलन में किया जा सकता है। ठीक है, चल आगे आ जाते हैं। पेरिस समझौता। अब देखिए, जैसे कि हमने कहा पेरिस जो समझौता था वह वर्ष 2015 में हुआ और 2015 से इसकी अवधि थी पाँच साल, अर्थात 2020 तक ये समझौता इफेक्टिव था। ये इसके जो प्रावधान थे, इसके तहत जो कार्य किए जाने थे वो सुनिश्चित किए गए थे। अब क्या कार्य किया जाए इसको सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी इन्हीं बैठकों पर है, अर्थात इस साल ये जो बैठक अभी चालू हो चुकी है इसके ऊपर। पेरिस समझौता जो था ये क्या था, ये कानूनी रूप से बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय संधि था। तो जिस तरह से ये कानूनी रूप से बाध्यकारी समझौता था जिसमें देशों को कुछ टारगेट दिए गए थे, इसी प्रकार का समझौता इस वर्ष भी किया जाने का प्रयास किया जा रहा है। हालांकि ऐसा हो पाए ये संभव नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर यह संभव नहीं होगा कि हम समझौते पर पहुंचें तो ये भी संभव नहीं होगा कि बढ़ता हुआ जो क्लाइमेट चेंज है या ग्लोबल वार्मिंग की समस्या है इसका समाधान हो सके। कब हुआ था पेरिस समझौता? 2015 में हुआ था। क्योंकि यह सीओपी का 21वां बैठक था इसीलिए इसको सीओपी 21 के नाम से जाना जाता है और इसे एक सौ छियानवे देशों ने क्या किया था, अपनाया था। इसमें हमने उद्देश्य क्या रखा था कि हम ग्लोबल वार्मिंग को या बढ़ते हुए टेम्परेचर को क्या करेंगे, पूर्व औद्योगिक स्तर से 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखेंगे। लेकिन जैसा कि हमने कहा यहाँ पर बातें बड़ी हुई, कानूनी रूप से अंतर्राष्ट्रीय रूप से कानूनी बाध्यकारी समझौता है, बावजूद इसके बावजूद इसके हम देखें तो टेम्परेचर क्या है, जिस तेजी से बढ़ रहा है उसमें यूनेप की रिपोर्ट ये बताती है कि टेम्परेचर क्या होगा, 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित नहीं रहेगा बल्कि 2.8 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा, जो कि क्या है, काफी घातक परिस्थिति है। अभी देखिए टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ चुका है और 1 डिग्री सेल्सियस जब टेम्परेचर बढ़ चुका है, इसी का परिणाम यह है, इसका परिणाम हमें इस रूप में देखने को मिल रहा है कि बांग्लादेश का एक बड़ा हिस्सा डूब रहा है, मालदीव डूब रहा है, बहुत से अन्य द्वीपीय देश डूब रहे हैं, बहुत से कोस्टल एरिया क्या हो रहे हैं, अब पानी के नीचे जा रहे हैं, वहाँ से लोग शरणार्थी वो दूसरे एरिया की ओर प्रभावित, पलायन कर रहे हैं, जिनको हम क्लाइमेट रिफ्यूजी बोलते हैं। तो ऐसे में आने वाले समय में खाद्य संकट घटने वाला है, खाद्य संकट बढ़ने वाला है, दूसरी ओर रिफ्यूजी क्राइसिस बढ़ने वाला है। जबकि अभी टेम्परेचर कितना बढ़ा, इतना। सोचो जब टेम्परेचर इतना बढ़ जाएगा तो यह पृथ्वी क्या होगी, आग का गोला के रूप में कन्वर्ट हो चुकी होगी और यह हमारी मानवीय सभ्यता पर संकट उत्पन्न करेगी।
जैसा कि हमने कहा इसकी जो अवधि थी 2020 तक थी और इसको ही अब आगे बढ़ाने और इसी तरह के दूसरे समझौते की प्रयास हम कर रहे हैं। और इसमें जो जोर दिया जा रहा है वो ये है कि हम ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन को क्या करें, कम करें। और ग्रीन हाउस गैसेस कौन सी गैसें होती हैं? ऐसी गैसें जो तापमान का, हीट का एब्जॉर्प्शन करती हैं, अवशोषण करती हैं, जैसे मीथेन, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड। इसको इस रूप में समझिए, इस अभी यह जो स्टूडियो है इसमें अगर मैं कार्बन डाइऑक्साइड या मीथेन गैस के अनुपात को बढ़ा दूं, ये कमरा क्या होगा, ज़्यादा गर्म लगेगा, है कि नहीं। ठीक इसी तरह से हमारे वायुमंडल में जब ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा बढ़ती है तो उसके द्वारा होने वाला जो जो है कि प्रभाव है, गर्मी का प्रभाव है, वह बढ़ जाता है। तो यहाँ पर प्रयास ये किया जा रहा है कि हम ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन को कम करें, क्योंकि जिस तेजी से ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन हो रहा है वह पूरे विश्व के लिए चिंता का कारण है। चाइना के द्वारा, अमेरिका के द्वारा, यूरोपीय यूनियन के द्वारा, भारत के द्वारा सभी से ज़्यादा क्या हो रहा है, कार्बन का उत्सर्जन किया जा रहा है। हालांकि चूंकि भारत में क्या है, अभी विकास का स्तर वह नहीं है, जनसंख्या यहाँ पर बहुत बड़ी जनसंख्या आबादी यहाँ पर है और बड़ी आबादी की अभी न्यूनतम आवश्यकताएं ही हम पूरी नहीं कर पा रहे हैं। इसके कारण अगर देखें प्रति व्यक्ति उत्सर्जन के हिसाब से देखें तो भारत का जो प्रति व्यक्ति उत्सर्जन है वो वैश्विक औसत से भी कम है। एक भारतीय व्यक्ति, मतलब एक अमेरिकी व्यक्ति या एक यूरोप यूरोपीय व्यक्ति जितना उत्सर्जन एक दिन में करता है, भारत के 20 लोग भी मिलकर उतना उत्सर्जन नहीं करते हैं। इसका मतलब क्या है कि उत्सर्जन में भूमिका किसकी है, विकसित देशों की ज्यादा है। और किस चीज के उत्सर्जन की यहां पर बात हो रही है, यहां पर बात हो रही है ग्रीन हाउस गैसेस की। मैंने अभी आपको दो दिन पहले एक रिपोर्ट का जिक्र करके बताया था कि सामान्यतः जब ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन की बात होती है तो हम इसको औद्योगिकरण से जोड़ लेते हैं, लेकिन ये बिल्कुल सत्य नहीं है। देखिए, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन औद्योगिक क्षेत्र से, सेवा क्षेत्र से और कृषि क्षेत्र सबसे होता है। और मैंने आपको बताया था कि न्यूजीलैंड ने अभी क्या किया है, कृषि पर उत्सर्जन कर लगाया है। क्यों लगाया है? क्योंकि कृषि कार्य जब करते हैं तो कृषि में पशुपालन भी शामिल है और कृषि कार्य में जैसे मीथेन, मीथेन का उत्सर्जन किससे होता है? धान की फसल से होता है। मीथेन का उत्सर्जन कहाँ से होता है? दलदली क्षेत्रों से होता है। ऐसी फसलों, ऐसी मिट्टी से होता है जिसको अधिक पानी चाहिए। ठीक इसी तरह से जब पशु आप पशुपालन करते हैं, मांसाहार बढ़ता है, पशुपालन बढ़ता है, तो उससे क्या होता है, पशु भी क्या करते हैं, जुगाली करते हैं।
अर्थात भोजन को पचाते हैं। तो जैसे आप खाना खाते हैं, आपके पेट में गैस बन जाती है, ठीक जब पशु भी भोजन करते हैं तो उनके पेट में क्या बनती है, गैस, और उससे क्या निकलता है, मीथेन। तो ये सभी गैसें क्या कर रही हैं, हमारे टेम्परेचर को बढ़ाते चले जा रही हैं। टेम्परेचर जैसा कि हमने कहा एक डिग्री सेल्सियस लगभग बढ़ चुका है और हमने कंट्रोल करने का लक्ष्य कितना रखा है, 1.5 डिग्री सेल्सियस। लेकिन अभी तक के जो हमारे प्रयास हैं उससे ये पता चल रहा है कि टेम्परेचर को 1.5 डिग्री सेल्सियस पर हम नहीं रोक पाएंगे। टेम्परेचर क्या होगा, वह टू, अ, टू पॉइंट एट डिग्री सेल्सियस तक बढ़ेगा, जो कि क्या है, एक घातक परिस्थिति को इंडिकेट करता है। ठीक है, तो हमने जैसा कि कहा ये सी ओ पी 27 का आयोजन हो रहा है और इसमें इन्हीं सब चीज़ों पर, इन्हीं सब मुद्दों पर क्या की जाएगी, बात यहाँ पर की जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि सभी देशों को अपना एनडीसीज अर्थात नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, इसका क्या मतलब हुआ कि जब हम लोग पेरिस समझौते में शामिल हुए तो सभी देशों ने अपनी तरफ से घोषणा किया कि हम अपने देश के स्तर पर इतनी कटौती करेंगे, हर देश ने घोषणा की। तो उसी तरह से फिर से एनडीसीज के विस्तार की बात की जा रही है कि भैया जो आपने कटौती की घोषणा की थी और ज़्यादा कटौती करो कार्बन या ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में, तभी हम क्या होगा, क्लाइमेट चेंज को हम रोक सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इस पर बात हो रही है। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर जो है कि जलवायु वित्त पर भी बातचीत होगी। जलवायु वित्त जैसे अमीर देशों ने ये कहा था कि वह क्या करेंगे, हर साल 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर जो है कि विकासशील देशों को देंगे, जिससे विकासशील देश अपने यहाँ पर आने वाली आपदाओं से निपटने की तैयारी कर सकें, अपने यहाँ पर ग्रीन टेक्नोलॉजी अपना सकें। ग्रीन टेक्नोलॉजी से क्या होगा, विकास भी हो जाएगा और उत्सर्जन भी कम होगा। लेकिन अभी तक ये देश क्या हुए हैं, तैयार नहीं हुए हैं। यहाँ पर बात आ जाती है सीबीडीआर की, अर्थात common but difference, differentiated responsibility. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की समस्या पूरे विश्व के लिए समस्या है, लेकिन यहाँ पर क्या करना है कि पूरे विश्व में सबकी भागीदारी एक जैसी नहीं हो सकती। विका-, ये जो पूरा ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज हम देख रहे हैं, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन से हैं? विकसित देश। तो विकसित देशों को ही क्या करना होगा, अपनी भागीदारी ज़्यादा सुनिश्चित करनी होगी। उनको क्या करना होगा, अपने पैसे खर्च करने होंगे, अपनी ग्रीन टेक्नोलॉजी क्या करनी होगी, विकासशील देशों तक पहुंचानी होगी। ठीक है, तो यहां पर अब जैसे इसमें टकराव क्या होता है, विकासशील देश यही बात कहते हैं कि भैया ये बताओ, ये जो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज है, क्या इसको हमने किया है? हम तो अभी तो अभी हम लोगों ने क्या किया, औद्योगिकरण चालू किया है, अभी हम लोगों ने एग्रीकल्चर में एक सरप्लस उत्पादन प्रारंभ करना चालू किया है। और आप क्या कह रहे हो, आप ये कह रहे हो कि भैया कि यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा हमारे द्वारा उत्सर्जन हो रहा है। तो विकासशील देश विकसित देशों से कहते हैं कि देखो तुम ये जो कुछ भी हो रहा है ये विकसित देशों का ही परिणाम है। तो विकसित देशों को क्या करना चाहिए, अधिक से अधिक अपना एफर्ट लगाना चाहिए। वहीं विकसित देश क्या करते हैं, चालाकी करते हैं। उनको लगता है कि अगर हम क्या करेंगे, हम जो है कि विकासशील देशों को उत्सर्जन करने से नहीं रोकेंगे तो भारत के लोग, चाइना के लोग, ब्राज़ील के लोग, मैक्सिको के लोग बहुत ज़्यादा उत्सर्जन करेंगे। तो इसी को बोलते हैं सीबीडीआर। ठीक है, चल क्या इस टॉपिक को समझ पाए, क्या इस टॉपिक को समझ पाए? प्लीज एक बार मुझे बता दीजिए। चले, आज आप लोगों की संख्या काफी कम है, क्या बात हो गई, आप लोगों की संख्या काफी कम है। हम्म, सब ठीक तो है? मैच देखने लगे हो क्या? अरे बच्चों इतना मैच मत देखो कि आपका जीवन ही मैच बन जाए, है ना, इतना भी मत मत देखो। चलो तो सेशन को थोड़ा सा लाइक और शेयर कर लीजिए। यहाँ पर आ जाते हैं अगले टॉपिक पर। अगला जो टॉपिक है वह क्या है, पशुओं के अधिकार पर है। तो अभी आपने देखा होगा हम लोगों के चारों ओर कुछ ऐसी घटनाएँ हुई और उन घटनाओं में देखेंगे तो मानव पशु संघर्ष बढ़ रहा है। मानव पशु संघर्ष दो रूपों में बढ़ रहा है। एक तो इंसान क्या कर रहा है, जंगल में प्रवेश कर रहा है। दूसरा अपने आवासीय क्षेत्रों में वो पशुओं से संघर्ष कर रहा है। इस संघर्ष दो रूपों में बढ़ता हुआ हम लोगों को दिख रहा है। तो मानव पशु संघर्ष जो जंगली क्षेत्र में होता है वो तो बहुत पहले से हो रहा है। अभी हम शहरी क्षेत्रों में एक चीज देख रहे हैं कि लोग जो है कि पालतू जानवरों को पाल रहे हैं, जानवरों को पाल रहे हैं और उन जानवरों के द्वारा किसी को काट लिया जा रहा है, उन जानवरों के द्वारा किसी को काट लिया जा रहा है। तो काट लेने की वजह से क्या हो रहा है, जब उनको काट लिया जा रहा है तो फिर ये प्रश्न आ रहा है कि आखिर इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है। तो इसी चीज को लेकर कुछ लोग सर्वोच्च न्यायालय गए और एक पक्ष और सर्वोच्च न्यायालय गया, जिसमें यह कहा जा रहा है कि लोग क्या कर रहे हैं, ज्यादा क्रूर हो रहे हैं, लोग जो है कि पशुओं के अधिकारों का हनन कर रहे हैं। जहां भी कुत्ते दिख गए आप क्या करते हो, ईंट पत्थर लेकर दौड़ा लेते हो, आप उनके ऊपर जो है कि गर्म चीजें फेंक दे रहे हो।
तो यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय से पूछा गया कि आप ही बताइए कि आखिर ऐसे केसेस में क्या किया जाना चाहिए। तो सर्वोच्च न्यायालय ने हालांकि पहले भी इस पर अपने जजमेंट दिए हैं, फिर से उसी चीज़ को दोहराया गया है और कहा यह गया है कि जिस तरह से इंसानों के हक हैं, अधिकार हैं, ठीक उसी तरह से पशुओं के भी अधिकार हैं। जब हम इंसानों की बात करते हैं तो हम अधिकार अपने फंडामेंटल राइट्स के तौर पर आर्टिकल 21 की बात करते हैं और हम कहते हैं हमारा जीवन का अधिकार है आर्टिकल 21। उसमें हम कहते हैं गरिमा के साथ हम जीवन जिएंगे। गरिमा के साथ मतलब कि हम स्वच्छ वातावरण में रहेंगे, हमें स्वच्छ पानी चाहिए, हमें स्वच्छता का अधिकार है, कोई हमें घुट घुट कर मजबूर जीने के लिए मजबूर नहीं कर सकता, कोई हमारे हाथ पैर नहीं तोड़ सकता कि कोई कह दे कि चलो हम तुमको मारेंगे नहीं, तुम्हारे हाथ पैर तोड़ दे रहे हैं, तुम जी लो, क्या दिक्कत है। नहीं, जीवन जीने का मतलब है कि एक व्यक्ति जिस तरह से अपना जीवन जीना चाहता है उस रूप में वह अपना जीवन जिए। तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने पहले भी एक बात कहा है और फिर से स्पष्ट किया है कि जिस तरह से हमारे और आपके अधिकार हैं, इसी तरह से पशुओं के भी अधिकार हैं। और पशु में कौन शामिल होते हैं? मनुष्य के अलावा जिनमें जीवन है, जो चल फिर रहे हैं, पेड़ पौधों को छोड़ दे तो सब अपने पास अधिकार रखते हैं। और इसी के कारण आपने देखा होगा कि जब कोई कुत्ता अब किसी को काटता है तो वहाँ पर क्या होता है कि जिसने कुत्ते को पाल रखा है उनके ऊपर जिम्मेदारी आती है कि जिसको काटा है उनका वह जो है कि इलाज करवाएं या उन पर जुर्माना लगता है। ठीक है, आपने ये चीज़ें देखो। और दूसरी तरफ अब ये भी स्पष्ट हो गया है, हालांकि पहले से ही है, कि अगर कोई पशुओं के साथ क्रूर निर्दयी व्यवहार करता है तो उनको भी क्या होगी, जेल होगी। तो कई जो है कि संगठन है, जैसे एक संगठन का नाम आपने सुना होगा पेटा। ये बार बार ये कहते आए हैं, ये बार बार ये कहते आए हैं कि हमारे समाज में पशुओं को लेकर जो निर्दयता का स्तर है वो बढ़ता जा रहा है। तो इसी से जुड़ा टॉपिक है, बहुत इजी टॉपिक है, मैं ये जल्दी से कंप्लीट कर लेते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में अपने एक फैसले में लोगों की सुरक्षा और जानवरों के अधिकारों पर आ, इनके अधिक लोगों की सुरक्षा और जानवरों के अधिकारों के बीच में कैसे संतुलन स्थापित किया जाए, इस पर बात की। और यहाँ पर यह कहा गया कि जो लोग भी पशु पालते हैं या जो लोग पशुओं का देखभाल करते हैं, ऐसे लोगों को आगे आना चाहिए और आगे आकर उनको क्या करना चाहिए, पशुओं के प्रोटेक्शन को बढ़ावा देना चाहिए। जैसे मान लेते हैं कुछ लोग जो है कि कुत्तों का ख्याल रखते हैं, तो इनकी जिम्मेदारी बनती है कि ये जहां भी कुत्ते दिखें तो उनको इंजेक्शन लगवा दें, उनका जो है कि देखभाल करें। दूसरी ओर ये भी कहा गया कि अगर कोई पालतू जानवर है और वह पालतू जानवर किसी को काट रहा है तो यहाँ पर पालने वाले की भी जिम्मेदारी है, उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर उस कुत्ते के द्वारा किसी को काटा जाता है तो वह क्या करें, उसको कंपनसेट करें। दरअसल यहाँ पर अधिकारों की बात पशुओं की इसलिए की जा रही है क्योंकि अगर हम पशुओं के अधिकार को नहीं समझेंगे तो क्या होगा, किसी कुत्ते ने काटा फिर हम उसके साथ निर्दयी व्यवहार करने लगेंगे। इस निर्दयता को रोकने के लिए और पशुओं के अधिकारों के संरक्षण के लिए पहले भी बात उठ चुकी है। वर्ष 2014 में भारतीय पशु कल्याण बोर्ड वर्सेस नागराज का एक केस आता है। इसमें आपने देखा होगा तो तमिलनाडु में एक खेल चलता है जल्लीकट्टू, है ना। इसमें जो है कि बैलों की दौड़ करवाई जाती है, है ना, इसको देखा होगा। ठीक महाराष्ट्र में भी ऐसे ही एक खेल प्रथाएं थी। तो इन इनमें क्या होता था, जानवरों को पीटा जाता था, प्रताड़ना होता था। तो सर्वोच्च न्यायालय ने इसको इस रूप में देखा, इस पर क्या होता है, इससे पशुओं पर अत्याचार होता है, उनको मार पीटा जाता है, उनके साथ हिंसक गतिविधियां की जाती हैं। तो इनको क्या कर दिया, रोक दिया गया। हालांकि बाद में सर्वो जो है कि संसद ने अध्यादेश के माध्यम से इसकी चीज़ों को बदल दिया। लेकिन केस की सुनवाई करते हुए आर्टिकल 21 का जिक्र किया गया और कहा गया कि जिस तरह से हम और आप गरिमा में पूर्ण जीवन का अधिकार रखते हैं, उसी तरह से यहाँ पर पशुओं के भी अधिकार हैं और पशुओं के अधिकारों को पर भी हमें क्या करना चाहिए, बात करना चाहिए। इसका मतलब है कि पशु यह हमारे प्रकृति, हमारे पर्यावरण के अभिन्न अंग है, इनको समाप्त करके हम नहीं रह सकते, या फिर हम इनके साथ अगर निर्दयता व्यवहार कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम अपनी मानवता के साथ यह खेल कर रहे हैं। तो हमें क्या करना होगा, इस पर लगाम लगाना होगा। यह बात सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया था। और ऐसा नहीं कि सर्वोच्च न्यायालय का ही निर्णय है, आप अगर देखें तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, है ना, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कई हाई कोर्ट के माध्यम से बात को दोहराया गया है कि पशुओं के साथ आप क्रूर व्यवहार नहीं कर सकते और ना आपको करना चाहिए। ना तो यह प्रकृति और पर्यावरण के लिए अच्छा है और ना ही हमारी संवेदनशीलता के लिए अच्छा है। अगर हम जो है कि संवेदनहीन होंगे, असंवेदनशील होंगे, तो यह हमारे लिए क्या हो जाएगा, घातक हो जाएगा। इसके लिए अगर हम देखें तो कई तरह के हमारे संवैधानिक प्रावधान भी देखने को मिलते हैं, कई तरह के कानूनी प्रावधान भी देखने को मिलते हैं। जैसे नीति निदेशक तत्व में आर्टिकल 48 का सब क्लॉज ए, इसमें देखेंगे क्या लिखा गया कि राज्य पर्यावरण के साथ साथ वन्य जीवों की भी क्या करेगा, सुरक्षा करेगा। ठीक इसी तरह से मूल कर्तव्यों में इसकी बात की गई है और इसमें कहा गया है कि आप क्या करेंगे, प्रकृति, पर्यावरण और वन्य जीवों की रक्षा के लिए राज्य के हम लोग क्या करेंगे, प्रयास करेंगे। और पशुओं के संरक्षण के लिए जो प्रावधान है वह राज्य सूची में भी है, वह समवर्ती सूची में भी है। समवर्ती सूची में शामिल होने का मतलब यह है कि किसी जीव की सुरक्षा का प्रावधान केंद्र स्तर पर आ, कोई विधि लाकर की जा सकती है, राज्य स्तर के पर भी की जा सकती है, दोनों कानून बना सकते हैं। तो इतने व्यापक अधिकार क्यों दिए गए हैं? ताकि पशुओं के अधिकारों की हम क्या कर सकें, सुरक्षा कर सकें। और इसी के कारण यहाँ पर देखेंगे तो जो आईपीसी है इसमें भी प्रावधान किया गया है। आईपीसी भी ये सुनिश्चित करता है कि अगर आप किसी पशु के साथ अमानवीय व्यवहार करते हैं, क्रूर व्यवहार करते हैं तो आपको सजा होगी। आपने देखा होगा बहुत से लोग कुत्तों को मारते हैं या अन्य जानवरों को चोट पहुंचाते हैं तो उनको पुलिस पकड़ कर ले जाती है, इसी के तहत। इसी तरह हमारे पास पशु क्रूरता अधिनियम भी है, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि पशु क्रूरता, और पशु को भी यहाँ पर परिभाषित कर दिया गया है जो मानव नहीं है और जो चल फिर सकता है, अर्थात हमको और पेड़ पौधों को हटा दीजिए, सब इसमें शामिल हो जाता है, है ना। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत भी हम लोगों ने ये प्रावधान क्या है कर रखा है। तो हमें क्या करना होगा, दरअसल अपने संवैधानिक कर्तव्यों और मूल्यों को समझना होगा, प्रकृति और पर्यावरण के अस्तित्व और उसकी संरचना को समझना होगा, और अगर हम चाहें तो अपनी मान्यताओं का भी सहारा ले सकते हैं। और इसके तहत अगर हम कार्य करेंगे तो इससे न सिर्फ इंसानों के, लोगों के अधिकारों को क्या करेंगे, हम बचा सकेंगे, बल्कि हम एक ऐसे समाज, एक ऐसी प्रकृति का निर्माण कर सकेंगे, एक ऐसे वातावरण का निर्माण कर सकेंगे जिसमें न सिर्फ लोगों के अधिकार सुरक्षित हैं बल्कि पशुओं के भी अधिकार क्या हैं, सुरक्षित हैं। अगला जो टॉपिक है वो आपदा जोखिम न्यूनीकरण से जुड़ा हुआ है। अब देखिए इसमें है क्या, हर साल होता है international day for disaster reduction मनाया जाता है, अर्थात आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस मनाया जाता है थर्टीन्थ अक्टूबर को। प्रश्न आएगा फिर हम आज इसको क्यों यूज कर रहे हैं, आज आखिर ऐसा क्या हुआ है? तो जैसे हम कह रहे हैं आपदाएं, इन आप अच्छा आपदा का क्या मतलब होता है? ऐसी घटनाएं जो बार-बार हो रही हैं, जिनसे धन जन धन की हानि बार-बार हो रही है, ऐसी घटनाओं को हम आपदा बोलते हैं। तो देखिए जैसे चक्रवात, अब क्या हो चुकी है, चक्रवात आने की फ्रीक्वेंसी और उनकी बढ़ चुकी है। फ्रीक्वेंसी बढ़ने की वजह से जो घातक प्रभाव है वो बढ़ चुका है। इसके अलावा अगर आप देखें, है ना, चक्रवात, बाढ़, सूखा, है ना, लू, गर्म हवाएं, जंगलों में आग लगने की घटनाएं, ये सब क्या हो रही हैं, बढ़ती चले जा रहे हैं। और इन सब का संबंध किससे, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से। तो जब अब, अ, सी ओ पी 27 हो रहा है तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि हमें सी ओ पी 27 में सिर्फ इस वजह से बात नहीं करनी है कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, हमको इस बैठक में यह भी सुनिश्चित करना है कि आखिर ये जो आपदाएं बढ़ रही हैं, इनका जो जोखिम बढ़ रहा है उसको कैसे कम किया जाए।
विश्व के अगर आप देखें तो जितने भी विकासशील देश हैं, ये विकासशील देशों ने क्या किया है, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के में अपना कोई योगदान नहीं दिया है, लेकिन आपदाओं से होने वाली क्षति इन्हीं को उठानी पड़ रही है। बांग्लादेश का तटीय क्षेत्र डूब रहा है, मालदीव डूब रहा है, ठीक इसी तरह से बहुत से द्वीपीय देश डूब रहे हैं, कोस्टल एरिया पर पानी का प्रसार फैल रहा है, और ये सब क्या है, ये सब आपदाएं हैं और इसके पीछे का कारण है ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज। तो इसी के तहत कहा जा रहा है कि भैया अब क्या करना होगा, यहाँ पर विकसित देशों को ये ठहर कर सोचना होगा कि जो हम आपदा के जोखिम की बात करते हैं उसका तरीका कहाँ से निकलेगा। जब आप विकसित देश क्या करेंगे, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज पर अपना सहयोग बढ़ाएंगे, जिसकी मांग विकासशील देशों के द्वारा लंबे समय से की जा रही है। अगर यह देश अपना सहयोग नहीं बढ़ाएंगे तो इसके माध्यम से हम क्या होगा, जो आपदाओं के जोखिम को कम करना चाहते हैं कम नहीं कर पाएंगे। अभी मैंने कुछ दिन पहले आपको रिपोर्ट बताया था, उस रिपोर्ट को अगर आप इससे जोड़कर देखें तो भारत अपनी जीडीपी का लगभग 6% हर साल क्या कर रहा है, इन आपदाओं के वजह से उसका क्षति हो रहा है। यह बात सिर्फ भारत के लिए नहीं है, आप यही बात चीन के संदर्भ में, यही बात बांग्लादेश के संदर्भ में, यही बात फिलीपींस के संदर्भ में आप देख सकते हैं। विश्व के अधिकांश जो विकासशील देश हैं उन पर आपदाओं का जो प्रभाव है, निगेटिव इंपैक्ट बढ़ता चला जा रहा है। भोजन का संकट बढ़ रहा है क्योंकि फसलों की क्षति हो रही है, कभी बाढ़ कभी सूखे की वजह से। गरीबी बढ़ती चली जा रही है, कुपोषण की समस्या मुंबई खड़ी हुई है। तो इन सब चीजों का संबंध किससे है, क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग से। इसी के कारण ये टॉपिक फिर से चर्चा में आ गया है कि अगर हमें पूरे विश्व में आपदाओं के जोखिम को कम करना है तो उसका रास्ता सीओपी 27 से होकर निकलता है। ठीक है, चल तो यह जो दिवस है, जैसा कि हमने बताया, ये थर्टीन अक्टूबर को मनाया जाता है, लेकिन अभी सीओपी ट्वेंटी जो सेवन हो रहा है कहाँ पर, मिस्र में, उसकी वजह से फिर से ये जो है आपदा के जोखिम का जो मुद्दा है वो चर्चा में बना हुआ है। इसके लिए हालांकि हम लोगों ने सेंडाई फ्रेमवर्क भी बनवाया है। सेंडाई क्या है, एक समझौता फ्रेमवर्क है जो जापान में अपनाया गया था। इसमें 2015 से 2030 के लिए हम लोगों ने कहा है कि आने वाले समय में हमें आपदाओं से निपटने के कार्य करने होंगे। क्या करना होगा, आपदाओं का पूर्वानुमान की जो विधि है उसको विकसित किया जाए। लेकिन आपदा के पूर्वानुमान की जो विधि विकसित करने के लिए हमें चाहिए टेक्नोलॉजी और पैसा, और इसमें क्या करना चाहिए, विकसित देशों को सहयोग देना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं।
फिर हमारे पास आपदाओं से निपटने के लिए एक रोड मैप होना चाहिए। रोड मैप के बाद फिर उनको न्यून करने के लिए हमारे पास पर्याप्त जो है कि तकनीकी, वित्त और खाद्य सुरक्षाएं होना चाहिए। इसके लिए एक वैश्विक सहयोग होना चाहिए और इसके लिए एक सतत रूप से तैयारी की आवश्यकता है, लेकिन हम अभी कर नहीं पाए हैं। तो हम आपदाओं का जो समाधान 2015 से लेकर 2030 तक करना चाहते हैं वह अभी कर तो नहीं पाए हैं। हाँ, आपदाओं की फ्रीक्वेंसी बढ़ती चली जा रही है। जो यह बता रहा है, चाहे क्लाइमेट चेंज का मुद्दा हो या ग्लोबल वार्मिंग का या फिर आपदाओं के जोखिम को कम करने का, हम हर जगह फेल हो रहे हैं। और इसके वजह से, आपदाओं की वजह से जो जनधन की हानि है वो बढ़ रही है, त्रासदी क्या हो रही है, जटिल हो रही है, इसकी कंडीशन वर्स्ट होती चली जा रही है। अब क्या होगा? अब होगा ये कि आने वाले समय में अगर यही प्रक्रिया जारी रही तो विकसित और विकासशील देशों का जो टकराव है वो भयानक रूप ले सकता है। ये भयानक रूप ना ले, इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पर जो विकसित देश हैं उनको थोड़ा सा उदार बनना होगा। अगर हम देखें वैश्विक स्तर पर आधे देशों के पास बहु जोखिम अर्थात मल्टीपल जो स्तर की पूर्व चेतावनी प्रणाली है उसका विकास नहीं हो पा रहा। जलवायु संकट की कीमत उन वर्गों को ज्यादा चुकानी पड़ रही है, जैसे गरीब लोग, है ना, पिछड़े हुए देश के लोग, विकासशील देश के लोग ज्यादा क्षति उठा पा रहे हैं, ज्यादा उठाना पड़ रहा है। हमारे यहाँ पर जैसे मान लेते हैं हमारे यहाँ पर भूकंप आ जाए तो भूकंप तो चलो प्राकृतिक आपदा, उसमें क्लाइमेट चेंज का कोई ऐसा खास रोल नहीं दिखता। लेकिन कोस्टल एरिया रहने वाले जैसे चक्रवात आ जाए, बाढ़ आ जाए, सब कुछ बर्बाद हो जाता है। एक परिवार ने 20 साल तक मिलकर जो बनाया था सब कुछ क्या हो गया, बर्बाद हो गया। और ये किसके वजह से हो रहा है? ये विकसित देशों की वजह से हो रहा है। ये सब चीजें आप देख सकते हैं। जो अल्प विकसित विकास हुई छोटे द्वीपीय देश हैं, या अफ्रीका के देश हों चाहे एशिया के देश हों, उस पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। इसके वजह से लोगों की आजीविका घट रही है। अब जो है चाहे मछली पालन ले लीजिए, आप जो है कि खाद्यान्न पालन देख लीजिए, या फिर जो व्यक्ति पहले बाहर जाकर काम कर सकता था, पहले इतनी गर्मी नहीं पड़ती थी, अब गर्मी क्या हो रही है, ज़्यादा पड़ रही है, जिससे काम की अवधि, काम के घंटे क्या हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, क्योंकि वो हमें घर पर ही बैठकर क्या करना होगा, बिताना होगा। तो हमें क्या करना होगा, हमें आपदा और आपदा के समाधान तथा आपदा के कारणों को एक साथ लेकर बढ़ना होगा। तभी हम क्या करेंगे, पूर्व चेतावनी प्रणाली से लेकर अन्य चीजों को हम विकसित कर पाएंगे। और अब समय उस हम वहां समय के उस जो है कि मोड़ पर आ चुके हैं जब हम बहाना नहीं बना सकते।
जितनी भी प्राकृतिक आपदाएं हैं, चाहे उनका रूप कोई भी हो, उन आपदाओं से समाधान के लिए हमें क्या करना होगा, एक वैश्विक सहयोग की आवश्यकता है। अगर इस वैश्विक सहयोग को हम आने वाले कुछ दिनों में नहीं बना पाए, हम क्लाइमेट चेंज को नहीं रोक पाए, ग्लोबल वार्मिंग को नहीं रोक पाए, विकसित और विकासशील देशों का जो टकराव है इसको नहीं रोक पाए, हम जो विकासशील देशों की जो क्षति है उसको नहीं रोक पाए, तो आपदाएं क्या होंगी, यह हमारे अस्तित्व को समाप्त कर देंगे। आई होप आप इस टॉपिक को आसान भाषा में समझ पाए होंगे। तो आप में से कोई भी स्टूडेंट अगर अनअकैडमी का Subscription या कोर्स लेना चाहता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पर मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जिसका नाम है sunil verma Unacademy, उसको ज्वाइन कर लीजिए। उसको ज्वाइन कर लेंगे तो मैं उसका एडमिन हूँ, मेरी प्रोफाइल पर क्लिक करके आप मुझे पर्सनल मैसेज भेज सकते हैं कोर्स लेने के लिए, या फिर वहाँ पर नंबर भी मिल जाएगा, उसके माध्यम से भी आप अनअकैडमी का कोर्स लेने के लिए मेरी टीम से संपर्क कर सकते हैं। ठीक।